आज हम बनाएंगे ये बहुत ही टेस्टी और एकदम झटपट से बन जाने वाले चीज़ पिज़्ज़ा वेजी लॉलीपॉप्स। इसमें पिज़्ज़ा का फ्लेवर रहेगा और सेंटर में एक चीज़ी सरप्राइज़ बहुत ही ज़्यादा यमी लगते हैं ये। तो फटाफट से इसकी रेसिपी को शुरू करेंगे और अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर ये तीन मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू लिए हैं, इसे हम मैश कर लेंगे। चाहो तो आप आलू को कद्दूकस भी कर सकते हो। और फिर इसके बाद इसमें मैं डाल रही हूँ साठ ग्राम कद्दूकस किया हुआ पनीर। पनीर से ना इसमें थोड़ी सी बाइंडिंग और टेस्ट आ जाएगा, आप चाहो तो स्किप भी कर सकते हो। साथ में डाल लेंगे तीन से चार बड़े चम्मच बारीक कटा हुआ प्याज, दो बड़े चम्मच बारीक कटी हुई शिमला मिर्च, दो बारीक कटी हुई हरी मिर्ची। सब्ज़ी आप अपनी मनपसंद कोई भी रख सकते हो इसमें। और फिर सीजनिंग ऐड करेंगे, जिसमें मैं डाल रही हूँ इसमें एक छोटा चम्मच या फिर टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक चौथाई छोटे चम्मच से थोड़ा सा कम हल्दी पाउडर, डेढ़ छोटा चम्मच रेड चिली फ्लेक्स, डेढ़ छोटा चम्मच ऑरिगेनो और आधा छोटा चम्मच डाल देंगे चाट मसाला चटपटे फ्लेवर के लिए। और साथ में ना अब मैं इसमें डेढ़ बड़ा चम्मच पिज़्ज़ा सॉस ऐड कर रही हूँ, इससे बहुत ही ज़्यादा अच्छा फ्लेवर आ जाएगा इसमें। और साथ में इसमें डालेंगे थोड़े से ब्रेड क्रम्स। पहले मैंने इसमें तीन से चार बड़े चम्मच ब्रेड क्रम्स ऐड किए हैं, ये आप अपनी ज़रूरत के अकॉर्डिंग रखिएगा। इसे ना पहले अच्छे से मिक्स करके देख लीजिएगा, अगर आपका मिक्सचर बाइंड हो रहा है तो आपको ज़रूरत नहीं है और ब्रेड क्रम्स की। अगर लगे कि ये अभी भी थोड़ा गीला है तो आप थोड़े से और ब्रेड क्रम्स डाल के इसे मिक्स कर लीजिएगा। तो इसे मैंने मिक्स कर लिया है और ये काफ़ी अच्छे से बाइंड हो रहा है। तो बस इसी के साथ हमारा ये मिक्सचर बिल्कुल तैयार हो गया है। और इसके बाद अब हम लेंगे चीज़ क्यूब। तो इसके लिए इस तरह की जो प्रोसेस चीज़ की क्यूब्स मिलती है ना मार्केट में, मैंने यही यूज़ की है। और इस चीज़ क्यूब को ना अब हम सेंटर से दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर लेंगे, यानी कि एक चीज़ क्यूब से हम दो लॉलीपॉप्स बनाएंगे। तो इसके लिए अब हम लेंगे एक आइसक्रीम स्टिक। ये आपको बहुत ही आसानी से मिल जाएंगे मार्केट में, अगर ना मिले तो आप स्क्वेयर्स भी ले सकते हो। तो अब हम इस आइसक्रीम स्टिक को ना इस चीज़ के सेंटर में इंसर्ट करेंगे, यानी कि पहले चीज़ स्लाइस को लगा लेना इसके ऊपर। और इसके बाद अब हम लेंगे अपना ये पिज़्ज़ा वेजी मिक्सचर और इसे इस तरह से हाथों में रख के थोड़ा फ्लैट कर लेंगे। और फिर सेंटर में रखेंगे अपनी ये चीज़ क्यूब और इसे इस तरह से इस मिक्सचर से ना ऊपर से कवर कर लेंगे और सारी साइड से ये कवर हो जाएगी इस तरह से। हल्का सा इसे प्रेस करते हुए बाइंड कर लेंगे और इसे एक शेप दे देंगे। तो बस हमारा ये एक वेज लॉलीपॉप तैयार हो गया है। इसी तरह से पहले सारे लॉलीपॉप्स को तैयार कर लेंगे और फिर इसके बाद इसे कोट करने के लिए एक स्लरी बनाएंगे, जिसके लिए एक बोल में मैं यहाँ ले रही हूँ ये तीन बड़े चम्मच मैदा, साथ में डाल देंगे तीन बड़े चम्मच कॉर्नफ्लावर। आप चाहो तो सिर्फ मैदा भी यूज़ कर सकते हो। आधा छोटा चम्मच इसमें डालेंगे नमक और एक चौथाई छोटा चम्मच काली मिर्ची पाउडर। इसे थोड़ा मिक्स करेंगे और अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे और इसकी एक स्लरी तैयार कर लेनी है। तो बस मैंने इसे मिक्स कर लिया है, स्लरी तैयार हो गई है। और इसकी जो कंसिस्टेंसी है ये आप देख रहे हो कि रनी है, फिर भी ये हल्की सी कोटिंग कंसिस्टेंसी में है। चम्मच की बैक साइड को अच्छे से कोट कर रहा है ये, तो हमें ऐसी कंसिस्टेंसी में रखना है इसे।
तो बस स्लरी तैयार है और इसके बाद अब एक बोल में मैंने थोड़े से ब्रेड क्रम्स लिए हैं। तो अब हम ये जो लॉलीपॉप्स हमने बनाए थे ना, इन दोनों चीज़ों में इसे हमें कोट कर लेना है। तो इसके लिए एक एक लॉलीपॉप लेते जाएंगे और पहले इसे डिप करेंगे अपनी स्लरी में और इसके साथ इसे अच्छे से कोट कर लेना है। तो चम्मच के साथ इस तरह से स्लरी को डालते जाएंगे इसके ऊपर और सारी साइड से इसे मॉइस्ट कर लेंगे स्लरी के साथ। और फिर थोड़ा शेक करेंगे, एक्स्ट्रा स्लरी निकल जाएगी और फिर डाल देंगे ब्रेड क्रम्स वाले बोल में और इस तरह से इसे अच्छे से ब्रेड क्रम्स से कोट कर लेंगे। तो बस हमारा ये एक वेज लॉलीपॉप तैयार हो गया है। इसी तरह से बाकी के लॉलीपॉप्स को कोट कर लेंगे और इस तरह से इन्हें कोट करने के बाद अब हम इन्हें फ्राई करेंगे, जिसके लिए तेल को मैंने पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया था। तेल हमारा मीडियम गर्म है, तो इसमें अब हम डाल देंगे ये लॉलीपॉप्स और इसे ना अब हम लो मीडियम फ्लेम के ऊपर फ्राई करेंगे। धीरे धीरे से ये फ्राई हो जाएगा, गोल्डन ब्राउन कलर हो जाएगा और अंदर का जो चीज़ है ना वो भी मेल्ट हो जाएगा। तो पहले के कुछ सेकंड्स हमें इसे चलाना नहीं है, बस इसके ऊपर तेल डालते जाइए। हल्की सी जब ऊपर की कोटिंग सेट हो जाएगी फिर हम इसे पलट लेंगे और इसी तरह से इसे चलाते हुए अब हम इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। तो थोड़ी देर में आप देख रहे हो कि कितना अच्छा सा क्रिस्पी और गोल्डन ब्राउन हो गया है, ये बहुत ही ज़्यादा यमी लग रहा है। तो बस इसे निकाल लेंगे एक टिश्यू टाल के ऊपर। तो आप देख रहे हो कि देखने में कितने यमी लग रहे हैं ये। तो बस इसी तरह से बाकी के लॉलीपॉप्स को फ्राई कर लेना है और इसे अब हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे। और मैंने इसे सर्व किया है मेयोनीज़ और टमाटो केचप को मिक्स करके एक सॉस के साथ। तो ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं, बाहर से एकदम क्रिस्पी रहेंगे और अंदर का चीज़ और पिज़्ज़ा स्टफिंग बहुत ही ज़्यादा यमी बनते हैं ये। तो फटाफट से ट्राई करो आप भी इस रेसिपी को और मेरे साथ अपना फीडबैक शेयर करिएगा। पिक्चर शेयर कर सकते हैं इन सारी रेसिपीज़ की आप मेरे इंस्टाग्राम पर। और अगर आपको आज की ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।